नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। इस रिपोर्ट में बात करूं मैं अपर्णा यादव को लेकर, कुछ तस्वीरें सामने आई है जेपी नड्डा के साथ। भले ही जेपी नड्डा यहाँ पर उनका जन्मदिन था तो यहाँ पर एक मुलाकात हुई थी अपर्णा यादव की, लेकिन एक बार फिर कयासों का दौर यहाँ पर शुरू होता नजर आया। अभी आपको बता दें कि तीन तारीख हो चुकी है, पांच तारीख को मैनपुरी रामपुर उप-, उपचुनाव है, खतौली के भी उपचुनाव है और गुजरात के दूसरे चरण के भी उप-, यहाँ पर चुनाव है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो चुनावों का दौर भी लगातार चल रहा है और जब चुनाव आते हैं तो यहाँ पर कयासों के दौर भी शुरू हो जाते हैं। अभी तक कयास लगाए जा रहे थे कि अगर अपर्णा यादव सपा में वापसी करते तो क्या कुछ होता नजर आएगा, और उससे पहले अपर्णा यादव अगर मैनपुरी पे उतरती तो क्या यहाँ पर अपर्णा जीतती या फिर डिंपल जीतती, इस तरीके के सवाल आ रहे थे। लेकिन अपर्णा यादव ने अपने कदम पीछे खींचे और यहाँ पर फिर रघुराज सिंह शाक्य को उतार दिया गया। लेकिन अब यहाँ पर फिर मुलाकात हुई है जेपी नड्डा से। पहले मुलाकात यहाँ पर अमित शाह से हुई थी, उसके बाद भूपेंद्र चौधरी से हुई थी, उसके बाद आनंदीबेन से हुई थी। इन तीनों को लेकर भी कयास लगाए जा रहे थे कि एक बड़ी जिम्मेदारी यहाँ पर अपर्णा यादव को मिल सकती है। लेकिन अगर देखा जाए तो यहाँ पर जेपी नड्डा भी उन्हें बड़ी जिम्मेदारी दे सकते हैं, क्योंकि मैनपुरी के उपचुनाव में अभी भी डेढ़ दिन बाकी है और चुनावों से पहले ही कुछ भी कर सकते हैं बीजेपी, ये बात सभी को मालूम है। और चुनाव आयोग से परमिशन लेना कहीं ना कहीं बीजेपी पार्टी के लिए आसान है, जिस तरीके से यहाँ पर लगातार विपक्ष निशाना साधता नजर आता है। तो अगर यहाँ पर अपर्णा यादव को जिम्मेदारी दी जाती है मैनपुरी उपचुनाव को लेकर, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं लोगों के मन में ये सवाल था कि वो mulayam singh yadav की सीट है मैनपुरी, इस वजह से यहाँ पर अपर्णा यादव ने कदम नहीं रखे, यहाँ पर चुनाव लड़ने की बात नहीं की। वो इसलिए नहीं कही क्योंकि जब वो बीजेपी में गई थी तभी भी उन्होंने उनको काफी कुछ सुनना पड़ा था और अपर्णा यादव की यहाँ पर काफी ज्यादा बेइज्जती होती नजर आई थी। बाद में ही उन लोगों ने यहाँ पर कह दिया कि यहाँ पर यादव परिवार में से ऐसा पहली बार हुआ है कि कोई महिला अपने लिए स्टैंड करती नजर आई हो। लेकिन कहीं ना कहीं डेढ़ दिन में भी बहुत कुछ बदल सकता है। अगर यहाँ पर अपर्णा यादव रघुराज सिंह शाक्य का साथ देती नजर आई तो एक बार फिर जनता की बातों का सामना करना पड़ेगा, और अगर DimpleYadav का साथ दे दिया आखिरी समय में उन्होंने, तो कहीं ना कहीं बीजेपी पार्टी उनसे नाराज होती नजर आएगी। तो सवाल मेरा यही है कि आप क्या चाहते हैं कि अपर्णा यादव रघुराज का साथ दे या फिर यहाँ पर डिंपल का? राय जरूर दीजिएगा और बाकी इसी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।